बचपन से ही शास्त्र का ज्ञान दिया जाए तो हमारे हर कर्म में बोध बना रहेगा। अतः satsang का सेवन करो, हर कर्म में बोध बनाए रखें।
सा पा म ग म प सा नि धा प म प म सा पा म ग म प सा नि धा प म प ग। सत की राह पे चल के देता जो ये संदेशा, प्रेम के रंग सब रंगे, सबका है एक खिवैया, भीड़ में हो या रहे अकेला, आनंद में रमता जो। नंदति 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 एवा, नंदति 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 एवा, नंदति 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 एवा, नंदति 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 एवा।
एक समय था जब हमारे समाज में स्त्री को आदरणीय स्थान प्राप्त था। स्वयंवर में वो स्वयं अपना वर चुन सकती थी। वो मदालसा जैसी विदुषी थी जो लोरी में अपने दूध पीते बच्चों को बताती थी कि तू नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त ब्रह्म है। ब्रह्मवादिनी गार्गी को राजा जनक के दरबार में नवरत्न का स्थान प्राप्त था। फिर धीरे धीरे जाने कब कैसे एक समय ऐसा आया जब समाज के उच्च वर्ण जाति के पुरुष वर्ग ने स्त्री विरोधी नियम बनाकर उसे चार दीवारी में सीमित कर दिया और उसे शास्त्रों के पठन पाठन से वंचित करते हुए कह दिया कि उसे वेदों के पठन पाठन का अधिकार ही नहीं है।
आज के युग में Amma जैसे क्रांतिकारी सोच वाली महात्मा फिर एक बार स्त्रियों को ललिता सहस्त्रनाम के पाठ की खुली छूट देकर समाज में बड़ी क्रांति लेकर आई हैं। Amma ने अपनी ब्रह्मचारिणियों को शास्त्रों के अध्ययन, होम, पूजा अर्चना सबका अधिकार देकर यह सिद्ध कर दिया है कि स्त्री और पुरुष को परमात्मा ने एक समान बनाया है। हम सबको वो आत्मस्वरूप ब्रह्मस्वरूप बताकर स्त्री पुरुष के भेदभाव का अंत कर देती हैं, ताकि हम एकत्व के भाव सहित जीवन के लक्ष्य की ओर बढ़ चलें।
प्रेम स्वरूपी और आत्मस्वरूपी आप सभी को नमस्कार।
ഗോപികൾ ഭർത്താവും കുട്ടികളും ബിസിനസ്സും അതിൻ്റെ നടുക്ക് നിന്നാണ് ഭഗവാനെ സാക്ഷാത്കരിച്ചത്. സൃഷ്ടി കൂടി സൃഷ്ടാവിനെ കാണാനുണ്ട്, പക്ഷെ സൃഷ്ടാവ് കൂടി സൃഷ്ടിയെ കാണും. അപ്പം രണ്ടും ഒരേപോലെ തന്നെ അവിടെ ധ്യാനവുമായി മാറിയത്.
ज्ञान और वैराग्य के साथ साथ त्याग और तप का संदेश भी देती है हमें शिवरात्रि। ये केवल निद्रा त्याग का ही नहीं, विचारों, वचनों और कर्मों में बोध रखने का संदेश भी देती है। ये सच्ची जागृति है। हमने दर्जियों को सुई में धागा पिरोते देखा है। वे दांतों में सुई दबाते बात करते हैं, पर ध्यान सुई पर एकाग्र रहता है। सुई का बोध होता है, इस कारण वे बात करते हैं, पर मुंह पूरा नहीं खोलते, पूरी तरह से बंद भी नहीं करते। पिरोते समय भी बहुत सावधानी से, ऐसी हो अवेयरनेस। धागा पिरोते दर्जी की तरह सतर्कता। अग्नि हाथ में हो तो हम सावधानी बरतते हैं। सावधानी हटने पर हम या दूसरे भी जल सकते हैं। नंगे तार को छुएं तो झटका लगेगा, सो हम चप्पल पहनते हैं ताकि शौक ना लगे। हमें हर काम में ऐसा ही बोध विकसित करना होगा। ऐसा बोध होगा तो हमारे सारे कर्म ध्यान बन जाएंगे, कर्म योग हो जाएगा। हम सर्कस करने वालों को देखते हैं, बचपन से अभ्यास करते करते अब वे इतनी ऊंची रस्सी पर चल पाते हैं। वो उनके लंबे अभ्यास के कारण संभव हुआ है जो इतनी पतली रस्सी पर भी चल पाते हैं। इसीलिए बचपन से ही शास्त्र का ज्ञान दिया जाए तो हमारे हर कर्म में बोध बना रहेगा। अतः satsang का सेवन करो, हर कर्म में बोध बनाए रखें और साथ ही तत्व भी याद रखना चाहिए।
ऋषियों ने युगों के तप के बाद साक्षात्कार पाया, पर गोपियों ने घर परिवार और बिजनेस के बीच रहते हुए भी साक्षात्कार पा लिया। उनके हर कर्म में भगवत स्मरण होता था। वे चावल के डब्बे पर कृष्णा, मिर्च पर मुकुंदा, हल्दी पर मुरारे, गोविंदा, ऐसे हर डब्बे पर लिखती। मिर्च कहाँ रखी है मैंने? मुकुंदा में रखी है। गोविंदा में धनिया रखा है। हल्दी कहाँ रखी है? मुरारे में रखी है। माधव में जीरा रखा है और केशव में नमक रखा है। इस प्रकार भगवान नाम को हर चीज से जोड़ती थी। सृष्टि में सृष्टा नहीं, वे सृष्टा में सृष्टि देखती थी, उसी के माध्यम से देखती। इस प्रकार उनके लौकिक कर्म भी ध्यान रूप हो गए। छाछ, दही और मक्खन के नाम नहीं कहती। कृष्णा मुकुंदा मुरारे, कृष्णा मुकुंदा मुरारे, ऐसे आवाज लगाते हुए वो छाछ, दही, मक्खन बेचकर लौट आती। सतत स्मरण। इसीलिए जगत में रहते हुए उन्हें शीघ्र ही साक्षात्कार हो गया। तो कलयुग माने शोर कोलाहल की अति। इसमें नाम जप से ही हम अपने भीतर बोध जगा सकते हैं। जिसे समुद्र में तैरना आता हो वो लहरों का मजा लेता है। ऑस्ट्रेलिया में बड़ी ऊंची ऊंची लहरें होती हैं। वहां के लोग छोटे से काठ के टुकड़े जैसी नाव में एक तिरपाल बांधकर उस पर आराम से लेटकर लहरों के ऊंचे नीचे प्रवाह के साथ झूलते हुए से आनंद लेते हैं। जो तैरना नहीं जानता वो डूब जाएगा। इसी प्रकार जिसने शास्त्रों का श्रवण बचपन में किया हो या फिर satsang किया हो, उसी में ही मनःशक्ति होगी। वो बिना पूर्वाग्रह परिस्थितियों को स्वीकार कर उनका सामना करने की सामर्थ्य रखेगा। वरना मन में तनाव रखकर छोटी उम्र में ही कई तरह की शारीरिक व मानसिक बीमारियों का शिकार होने की व्यवस्था हम स्वयं कर लेते हैं। तो थोड़ी देर रोज निश्चलता में परमात्मा बोध में मन को स्थिर रखें। ये मन के स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। इसीलिए अपने विचारों में, वचनों में, कर्मों में बोध जागृत करने का प्रयास करें। इस बोध के विकास से ही अज्ञान दूर होगा। अंधकार कोई मिटाने वाली वस्तु नहीं है। प्रकाश होने पर सहज ही मिट जाता है। वैसे ही बोध जगते ही अज्ञान मिट जाता है। सब समस्याओं का समाधान बोध ही है। हम में ये बोध जग जाए तो फिर चाहे कोई गाली दे, हमारी निंदा करे, वचनों से हमें दुखी करे तो हमारा प्रयास होगा कि हम दूसरों को अपने वचनों से दुख ना पहुंचाएं। हम जितने दुखी हुए उतना दुखी वो भी होगा, ये शिक्षा मिलती है। बोध के चलते हम विवेक से काम लेंगे। सबको अपनी दुर्बलताओं का दर्पण मानेंगे तो हम में स्वीकृति का भाव जगेगा।
आनंद जननी आनंद शमनी आलोल नयनी प्रेमाद्र हृदये पूर्णेन्दुवदने पीयूष निलये। आनंद जननी आनंद शमनी आलोल नयनी प्रेमाद्र हृदये पूर्णेन्दुवदने पीयूष निलये। मदिदानशीले मृदुजन्नरहिते मणिपूरनिलये मृदुरम्यवदने मधुवर्षनिरते मधुवर्षनिरते।
हिमशैलजाते हृदयेशे दुर्गे हेरम्बजननी
Penang Malaysia का एक उत्तर पश्चिमी द्वीप है। नरम रेतीले समुद्र तटों के लिए सुविख्यात इस द्वीप में भी शेष मलेशिया की ही तरह जनसंख्या में विविधता पाई जाती है। यहाँ के भोजन से लेकर वास्तुकला तक हर चीज में विदेशी प्रभाव दिखाई देता है। बाटू केव्स चुने पत्थर की एक पहाड़ी है जिसमें कई गुफाएं और मंदिर हैं। ये चूना पत्थर करोड़ों वर्ष पुराना माना जाता है। यहाँ दो सौ बहत्तर कंक्रीट सीढ़ियां चढ़कर मुरुगन भगवान का एक गुहा मंदिर है। इस पहाड़ की तलहटी पर बयालीस दशमलव सात मीटर ऊंची मुरुगन भगवान की मूर्ति है, जो पर्यटकों और भक्तों के लिए आकर्षण का केंद्र है।
मलेशियाई कार्यक्रमों में हमेशा उत्सव का सा वातावरण रहता है, जिसकी तुलना केवल Amma की भारतीय यात्राओं के विशाल कार्यक्रमों की ऊर्जा से की जा सकती है। भारी भीड़ को स्थान देने के लिए बड़े मैदानों में कार्यक्रमों का आयोजन होता है। देश में Amma का स्वागत करने उप मुख्यमंत्री डॉक्टर पी रामासामी, उप मंत्री लोक बाल मोहन व आदि शंकर मिशन के स्वामी सहित कई गणमान्य लोग उपस्थित थे। अपने स्वागत संभाषण में डॉक्टर रामासामी ने कहा कि मैं Amma का मलेशिया में आने के लिए धन्यवाद करता हूं।
I would like to thank Amma.
आज के समय में Amma का प्रेम संदेश बड़ा सटीक है, क्योंकि ये आज की समस्याओं का सबसे प्रभावकारी समाधान है। जिस सीमा तक Amma विश्व भर के गरीब लोगों तक पहुंची हैं, वो सबके लिए प्रेरणा स्रोत है। हम अध्यात्म मार्ग पर Amma जैसे guru को पाकर धन्य हुए हैं। मेरी Amma से नम्र विनती है कि वो हमें आशीर्वाद देने penang बारंबार आया करें, बल्कि penang में ही आ बसें। विश्व भर की तरह Amma ने यहां भी पच्चीस मलेशियाई छात्रों को छात्रवृत्तियां प्रदान की। फिर स्थानीय भक्तों को वृक्षों की पौध भी देकर प्रकृति व शिक्षा दोनों क्षेत्रों को संपन्न बनाया। फिर Amma ने हजारों की भीड़ को दर्शन देना शुरू किया। Amma की गोद वो स्थान है जहां हम सब कुछ भुला देते हैं। अधिकतर लोग इस शांति का अनुभव करते हैं जहां जीवन की समस्याएं सहसा समाप्त हो जाती हैं, जहां आप स्वस्थित हो जाते हैं। जब आपको पल भर के लिए सर्वत्र शांति, शांति और शांति ही महसूस होती। darshan के समय एक नर्तकों के समूह ने लायन डांस प्रस्तुत किया, जो कि चीनी संस्कृति का पारंपरिक नृत्य है।
कार्यक्रम के अंत में Amma ने मलेशियाई भक्तों की खुशी के लिए एक पंजाबी bhajan गाया।
Amma Malaysia से सिंगापुर के लिए रवाना होने लगी तो मानो सारा कार्यक्रम ही उनके साथ चला। एयरपोर्ट पर भी Amma darshan देती जाती हैं। Amma का हर पल विश्व की सेवार्थ है और वो उनके प्रत्येक कर्म में झलकता है। Amma अपना एक भी क्षण व्यर्थ नहीं गंवाना चाहती। जो भी लोग उनके आसपास हों उन्हें खुशी दिए चली जाती हैं वो।